सो गुड मॉर्निंग गाइस और आपके CRACK EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में एक दिसंबर के इंपॉर्टेंट current affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? हाल ही में सबसे तेज बाईस हजार अंतरराष्ट्रीय रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा विराट कोहली। तो अभी इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान हैं ये विराट कोहली और इन्होंने खेल में एक नया रिकॉर्ड बनाया है। तो वे अब सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़कर बाईस हजार रन पूरे करने वाले सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं। उन्होंने अपनी चार सौ बासठवीं पारी में इस मुकाम को हासिल किया है, जिसके लिए सचिन तेंदुलकर ने चार सौ तिरानवे पारी खेली थी। और इस रिकॉर्ड के साथ साथ विराट कोहली बाईस हजार अंतरराष्ट्रीय रन बनाने वाले विश्व के आठवें बल्लेबाज और तीसरे भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। आपको बता दूं चौबीस हजार दो सौ आठ रन बनाने वाले राहुल द्रविड़ इस सूची में दूसरे भारतीय बल्लेबाज हैं। विराट कोहली से कुछ पॉइंट मैं आपको और बताता हूं। अभी वाइज के ब्रांड एम्बेसडर बने थे, जो कि हेल्थ सर्विस और सैनिटेशन बनाने वाली कंपनी है, और अभी ग्रेट लर्निंग के भी ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे। बढ़ते आगे। फिर है जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल के लिए कौन सा प्रीफिक्स नंबर डायल करना होगा। मतलब जो भी आपका, आप अगर लैंडलाइन नंबर से कोई भी नंबर को डायल करते हो तो उस नंबर के पहले आपको कौन सा नंबर डायल करना होगा। प्रीफिक्स मतलब सबसे पहले। तो आंसर होगा जीरो। तो अभी दूरसंचार विभाग ने अभी हाल ही में एक आदेश जारी किया था जिसमें कहा था कि लैंडलाइन फोन से मोबाइल नंबर डायल करने के लिए सभी उपभोक्ताओं को जो भी मोबाइल नंबर होगा उससे पहले जीरो डायल करना होगा, तभी आपका कॉल लगेगा। तो ये आप याद रखना। और हमारे इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर कौन है? प्रकाश जावड़ेकर है। बढ़ते आगे। फिर है भारत का ऐसा तीसरा विश्वविद्यालय कौन सा है जिसके शताब्दी वर्ष पर सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया? तो आंसर होगा लखनऊ विश्वविद्यालय। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी भारत का ऐसा तीसरा यूनिवर्सिटी बन गया है जिसके सौ वर्ष पूरे होने पर सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया है। ये तीसरा बना है तो इससे पहले दो कौन-कौन रह चुके हैं, एक तो मैसूर यूनिवर्सिटी और एक बनारस यूनिवर्सिटी। तो इनको भी ये सम्मान मिल चुका है। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वर्चुअली इस यूनिवर्सिटी के शताब्दी वर्ष के समारोह में भाग लिया और विशेष टिकट और ये सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया। अच्छा, स्मारक सिक्के से अभी आपको याद होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने विजया राजे सिंधिया के सम्मान में भी अभी सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया था। कौन थी ये विजया राजे सिंधिया? तो इनको ग्वालियर के राजमाता के रूप में जाना जाता है और ये भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के संस्थापक सदस्यों में से एक थी। और अभी इन्हीं की जन्म शताब्दी को मनाने के लिए ये सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया था। बढ़ते आगे।
और देखिए गाइस, November मंथ एंड हो गया और आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स के एग्जाम भी आने वाले होंगे। तो November मंथ के सभी इंपॉर्टेंट current affairs को एक ही बार में रिवाइज करने के लिए मैंने आपके लिए उसका ऑडियो भी बना दिया है, तो उसे सुनकर आप इन सारे इंपॉर्टेंट current affairs को एक बार रिवाइज जरूर से कर लेना, क्योंकि डे बाय डे तो आप लोगों ने पढ़ लिया, लेकिन एक बार लास्ट में सभी इंपॉर्टेंट current affairs का रिवीजन हो जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, अगर आप आरआरबी या एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो तो ये मंथली current affairs के रिवीजन वाले जो ऑडियोज होते हैं ये आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होंगे। तो उस ऑडियो रिवीजन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, November मंथ ऑडियो रिवीजन करके। और अगर आप फर्स्ट टाइम मुझे KHABRI पे सुन रहे होंगे तो वहां पे आप मुझे फॉलो जरूर कर लीजिएगा और फॉलो करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को सेट कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी इस तरह के इंपॉर्टेंट ऑडियोज अपलोड होंगे तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में किसने बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2020 को जीत लिया? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन ने। तो सात बार के वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं ये लुइस हैमिल्टन, और अभी इन्होंने बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2020 रेस को भी जीत लिया है। ये उनकी पूरी लाइफ की पिचानवीं जीत है और इस सीजन की ग्यारहवीं जीत है। लुइस हैमिल्टन ये कहाँ से हैं? ये ब्रिटेन से हैं और किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं? तो मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं, ये आपको याद रखना है। अच्छा, लुइस हैमिल्टन से एक और प्रश्न अभी हम लोगों ने पढ़ा था current affairs में कि अभी इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था, किसका? एलजी के ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे। अच्छा, इस साल अभी तक कौन-कौन सी रेस हो चुकी है मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करा दूं। टोटल पंद्रह रेस अब तक हो चुकी है। सबसे पहले हुई थी ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स, जिसके विजेता रहे थे वोल्टेरी बोटास, वो मर्सिडीज के ड्राइवर है और वे है कहाँ से? वो फिनलैंड से है। उसके बाद स्टायरिन ग्रैंड प्रिक्स हुई थी जो कि लुइस हैमिल्टन ने जीती थी। उसके बाद बाद हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स हुई थी जो कि लुइस हैमिल्टन ने जीती थी। फिर ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, वो भी लुइस हैमिल्टन ने जीती। फिर सेवेंटियथ एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स हुई, वो मैक्स वर्स्टैपन ने जीती। मैक्स वर्स्टैपन याद रखना रेड बुल के ड्राइवर हैं और वो खुद नीदरलैंड से हैं। फिर स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, वो लुइस हैमिल्टन ने जीती। बेल्जियन ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, वो भी लुइस हैमिल्टन ने जीती। इटालियन ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, उसको जीता था पियरे गेसली ने, वो अल्फा टॉरी के ड्राइवर है और खुद फ्रांस से है। फिर टस्कन ग्रैंड प्रिक्स हुई, रशियन ग्रैंड प्रिक्स हुई, इफेल ग्रैंड प्रिक्स हुई, पोर्टुगीज ग्रैंड प्रिक्स हुई, इमिलिया ग्रैंड प्रिक्स हुई, टर्किश ग्रैंड प्रिक्स हुई और अब ये बहरीन ग्रैंड प्रिक्स हो गई। ये सब जीती है लुइस हैमिल्टन ने, तो ये आप ध्यान रखना। और देखो, सबसे अच्छा तरीका याद करने का ये है, जो रेस लुइस हैमिल्टन ने जीती उसको याद मत रखो, उसके अलावा जो दूसरे लोगों ने जीती उनको याद रख लो, उसके अलावा बाकी सब लुइस हैमिल्टन वाली हो जाएगी। मैं इसी तरह से आप याद कराऊंगा, ये जैसे ही पूरा ईयर हमारा कंप्लीट हो जाएगा, सारी रेसेस कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद। तो अभी अगर आप याद करना चाहते हो आपके एग्जाम के लिए तो आप ऐसे याद कर लीजिए। हम बढ़ते हैं आगे।
फिर अभी हाल ही में एसएमएस पे फीचर किस बैंक ने लॉन्च किया? तो आंसर होगा यस बैंक ने। तो अभी यस बैंक ने पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल के लिए, जो पॉइंट ऑफ सेल मशीन होती है, उसके लिए ये नया एसएमएस पे फीचर लॉन्च किया है। तो अब पॉइंट ऑफ सेल मशीन जो होती है वहां पे आप कॉन्टैक्ट लेस भुगतान कर पाओगे। पॉइंट ऑफ सेल मशीन समझते हो ना, जब आप शॉपिंग वगैरह पे जाते हो मॉल वगैरह में, तो जहां पे आप कार्ड स्वाइप करते हो तो वहां पे कार्ड को स्वाइप करने की जरूरत नहीं है, कॉन्टैक्ट में आने की जरूरत नहीं है, उसके कॉन्टैक्ट लेस आप भुगतान कर पाओगे। तो अब व्यापारियों को अपनी पॉइंट ऑफ सेल मशीनों पर दूर से ही भुगतान स्वीकार करने और अपने ग्राहकों को सुरक्षित रूप से लेन देन करने में सक्षम बनाने की सुविधा प्रदान करेगा ये। बाकी लक्ष्मी विलास बैंक हमने पढ़ा था, ये मर्ज हो गया है डीबीएस बैंक ऑफ इंडिया में। एचडीएफसी बैंक अभी 8 लाख करोड़ के मार्केट कैपिटल को पार करने वाला ये देश का पहला बैंक बना। और भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस, इसका भी विलय हो जाएगा आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में। बाकी यस बैंक की बात करेंगे, स्थापना 2004 में हुई थी, हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एमडी सीईओ अभी नए बने थे इसी साल, प्रशांत कुमार नाम है। इसकी टैगलाइन होती है एक्सपीरियंस अवर एक्सपर्टाइज। अभी आपको याद होगा यस बैंक ने युवा पे नाम से एक डिजिटल वॉलेट मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था। और यस बैंक के चीफ रिस्क ऑफिसर मुख्य सतर्कता आयुक्त बने थे नीरज धवन। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य सरकार ने ओरुनोडोई योजना शुरू की है? तो आंसर होगा असम की सरकार ने। तो अभी 1 दिसंबर 2020 से, यानी कि आज से, असम सरकार ये ओरुनोडोई योजना शुरू कर रही है। तो इस योजना में होगा क्या? तो इस योजना के तहत राज्य के 18 लाख से ज्यादा परिवारों को अपने बैंक खातों में हर महीने 830 रुपए मिलेंगे। तो आपको बता दूं ये आजादी के बाद असम की सबसे बड़ी योजना है। तो ये जो योजना है ये महिलाओं की भूमिका को मजबूत करेगी, क्योंकि ये जो पैसा है ये परिवार में महिलाओं के बैंक खातों में ही आएगा। अब बात असम की है तो ये रहा मैप में असम। देखो असम की कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, गवर्नर हैं जगदीश मुखी। अभी आपको याद होगा असम के तेजपुर लीची को जीआई टैग मिला था। उसके अलावा असम के सबसे लंबे समय तक रहने वाले जो मुख्यमंत्री थे तरुण गोगोई, उनका भी निधन हो गया। उसके अलावा असम की पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री सैयदा अनवरा तैमूर का भी अभी निधन हो गया था। तो इन दोनों के नाम याद रखना। उसके अलावा याद रखना पूर्वोत्तर का पहला गाय अस्पताल, इसका उद्घाटन किया गया असम के डिब्रूगढ़ में। उसके अलावा भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये स्थापित किया जा रहा है आपके असम में। अभी असम सरकार ने पेंशनर्स के लिए कृतज्ञता Portal भी लॉन्च किया था। मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अचोनी योजना भी शुरू की थी।
और भारत का सबसे लंबा नदी रोपवे ये भी शुरू किया गया था अभी ब्रह्मपुत्र नदी पे, जिसकी लंबाई है 1.8 किलोमीटर। और दो पॉइंट हमेशा मैं आपको बताता हूँ यहाँ से, एक तो पोबा रिजर्व फॉरेस्ट जिसको अपग्रेड किया जाएगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, और एक है देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिसे अपग्रेड किया जाएगा नेशनल पार्क में। असम से एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क आप जानते ही हो, काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि एक सिंग वालों गेंडों के लिए फेमस है, और भारत का एकमात्र गोल्डन बाग अभी असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में ही देखा गया था। यहाँ पे आपको नामेरी नेशनल पार्क भी मिलेगा, वैसे Manas national park, Dibru Saikhowa Saikhowa national park, Orang national park, ये सब यहीं पे मिलेंगे। और भारत का सबसे लंबा पुल है भूपेन हजारिका, वो आपको असम में मिलेगा, जिसकी लंबाई है 9.15 किलोमीटर। किस नदी पे है? लोहित नदी पर है। असम में ही बिहू महोत्सव भी मनाया जाता है, बिहू नृत्य भी आपको मिलेगा यहाँ पे, तो ये सब याद रखना। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में the hitman the Rohit Sharma story नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा विजय लोकपल्ली और जी कृष्णन ने। तो द हिटमैन के नाम से जाने जाते हैं रोहित शर्मा, आप जानते ही हो, और इन्हीं के ऊपर ये बुक लिखी गई है जिसका नाम है the hitman the Rohit Sharma story, और इसे लिखा है विजय लोकपल्ली और जी कृष्णन ने। अच्छा बताओ, रोहित शर्मा ये किस आईपीएल टीम के कप्तान है? मुंबई इंडियंस के, जो इस बार के जो आईपीएल हुए थे, आईपीएल का तेरहवां संस्करण कहाँ पे? यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो उसकी विजेता टीम यही थी मुंबई इंडियंस, पांच बार जीत चुकी है ये। और याद रखना, इस साल का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार ये भी रोहित शर्मा को ही मिला था। पांच खिलाड़ियों को मिला था वैसे तो, उसमें से एक रोहित शर्मा भी है। चलो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओ, रोहित शर्मा के अलावा चार खिलाड़ी और वो कौन कौन है जिनको इस साल का जिनको इस साल का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है। देखते हैं किस किस को याद है। फिर है हाल ही में तिरुपति खाद्य तेल कंपनी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा करीना कपूर खान को। तो अभी तिरुपति एडिबल ऑयल्स ने करीना कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। सौरव गांगुली, इनको अभी हाइजीन ब्रांड है लिव इन गार्ड, उसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। वैसे ये सुनील छेत्री के साथ मिलकर के जे एस डब्ल्यू सीमेंट के भी ब्रांड एम्बेसडर बने थे। और मानुषी छिल्लर 2017 की मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं ये, अभी आदिदास की ये ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न भी आपका ब्रांड एम्बेसडर से है कि अभी मैनकाइंड फार्मा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, कौन इसके ब्रांड एम्बेसडर बन गए? तो आंसर होगा मोहनलाल। तो एक काफी फेमस दवा कंपनी है मैनकाइंड फार्मा, और अभी इसने मलयालम अभिनेता है मोहनलाल, उनको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। बाकी विराट कोहली के बारे में आपको बता चुका हूं, अभी वाइज के ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे। Sanju Samson, Ayurveda wellness brand है हील, उसके ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे। अच्छा, मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी की बात करेंगे तो इसके फाउंडर थे राजीव जुनेजा और आर सी जुनेजा। बढ़ते आगे।
फिर है हाल ही में रुचि सोया कंपनी के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा आचार्य बालकृष्ण को। पतंजलि ग्रुप के संरक्षक और योग गुरु बाबा रामदेव के छोटे भाई जो हैं राम भरत और उनके वरिष्ठ सहयोगी आचार्य बालकृष्ण को रुचि सोया के बोर्ड में शामिल किया गया है। और आचार्य बालकृष्ण को तो चेयरमैन बनाया गया है, जबकि राम भरत को कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। बढ़ते हैं आगे। फिर हाल ही में इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने किसे दुनिया का सबसे जुड़ा शहर घोषित किया, यानी कि कनेक्टेड सिटी घोषित किया? तो आंसर होगा शंघाई को। तो इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अनुसार चाइना का शंघाई दुनिया में सबसे जुड़ा हुआ यानी कि कनेक्टेड शहर है। फर्स्ट नंबर पे चाइना का शंघाई है, सेकंड नंबर पे बीजिंग है चाइना की कैपिटल, तीसरे नंबर पे चाइना का चेंगडू है और चौथे नंबर पे भी चाइना का ग्वांगझू है। अच्छा, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल कनाडा में है। बढ़ते आगे। फिर अभी हाल ही में बीएसएफ अपना कौन सा स्थापना दिवस मना रहा है? तो आंसर होगा छप्पनवा। तो एक्चुअली आज ही के दिन यानी कि 1 दिसंबर 1965 को बीएसएफ की स्थापना हुई थी। तो हम हर साल 1 दिसंबर को बीएसएफ का स्थापना दिवस मनाते हैं। और इस बार कौन सा स्थापना दिवस मना रहे हैं हम? छप्पनवा। बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, जो पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर पे हमारी रक्षा करती है। इसके डायरेक्टर जनरल अभी नए बने थे, वैसे उनका नाम क्या है? राकेश अस्थाना। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूंगा। वैसे 1 दिसंबर को एक और डे हम लोग मनाते हैं, वैसे उस डे के बारे में मैं आपको कल बताऊंगा विद थीम। अगर आपको अभी याद है तो बताइए वो कौन सा डे है। अब हम बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में पूछा गया था कि हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में भारत की रैंक क्या रही, तो आंसर होगा 104 और इसमें टॉप पे रहा बेल्जियम। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइस, जाने से पहले एक बार फिर से मैं आप सभी लोगों को याद दिला दूं, November month के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का Audio Revision मैंने अपलोड कर दिया है, तो उस Audio Revision को सुनना मत भूलिएगा। most important question उसमें कवर किए गए हैं, सारा क्वेश्चन आपका एक ही बार में कवर हो जाएगा। आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए वो most important audio रहेगा। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, November month Audio Revision करके। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अगर नहीं करा हो तो लाइक कर दीजिए और इसे शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो गाइज, इन सभी क्वेश्चंस का Quiz बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि Quiz में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप 10 स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग Quiz लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है।
ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन current affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूँ, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए ताकि आपका इन current affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीज़ों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीज़ें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पर आपको Quiz, वीडियो, PDF सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं current affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.